वाकई में जीवन में क्या सच्चाई है, सत्य क्या है?
देखिए, सत्य जीवन में वास्तव में कुछ भी नहीं है, क्योंकि सत्य किसी के साथ एक समान नहीं हो सकता। आपका अपना सत्य होता है, हमारा अपना सत्य होता है। कोई दूसरा एक अधिकारी है, अधिकारी का अपना सत्य होगा। कोई छोटा कर्मचारी है, उसका अपना सत्य होगा। एक वृक्ष है, छोटे वृक्षों का अपना दायरा है, अपने सच में जी रहे हैं। एक बड़े विशालकाय वृक्ष है, वो अपने दायरे में जी रहे हैं। तो इस पृथ्वी पर कोई सच नहीं, हर सच के पीछे कहीं न कहीं अपवाद छुपा हुआ। जो हम सच स्वीकार कर लें वही हमारे लिए सच है, जो आप स्वीकार कर लें वो आपके लिए सच है। इस दुनिया में कोई सच समान नहीं है।
दुख क्यों है?
देखिए, दुख कुछ होता नहीं है, दुख परिस्थितियों का अनुभव है। हम जिन परिस्थितियों में जीते हैं उन परिस्थितियों को गहराई से अपने अंदर उतार लेते हैं कि ये चीज़ हमें अभावित कर रहा है। अभावित, जो ही हम अभावितता में अपने को महसूस कर लेते हैं, यूं ही दुख आने लगता है।
जी।
हम नर्वस हो जाते हैं। हम कभी उन दुखियों को नहीं देखते जो हमसे नीचे भी दुखी हैं।
जी।
हम दुखी हैं क्यों? क्योंकि हमारे पास टू व्हीलर नहीं है, हमारे पास छोटे संसाधन हैं। तो छोटे संसाधन हैं तो हम कभी छोटे अपने से लोगों को नहीं देखते जिनके पास हमसे भी कम संसाधन, वो भी जी रहे हैं, तो हमारा दुख कम होगा।
जी।
परंतु हम अपने सुख के बजाय जिसमें हम जी रहे हैं उस जीवन के बजाय हम अपने से ऊपर वाले को देखने लगते हैं, तब हमारे हृदय में पीड़ा होने लगती है कि हम दुखी हैं। वास्तव में दुख कुछ होता ही नहीं है। दुख हमारी समझ, हमारा अनुभव, अभाव, किसी वस्तु के अभाव में अपने आप को नर्वस कर देना ही दुख है।
तो फिर दुख और सुख में अंतर क्या हो सकता है?
देखिए, सुख और दुख में कोई अंतर नहीं है। हम अपने जीवन में जो कुछ बेहतर तरीके से कर लिए हमारे लिए वही सच है, और जो हमें अभावित कर गया वही हमारा दुख माना जाएगा। तो ये कभी भी किसी के साथ समानता से तो रह नहीं सकता। आप एक परिवार में, हम एक परिवार में हों, सारे लोगों का एक फैमिली है, परिवार है एक, लेकिन कभी भी कहीं भी जितने भी इतिहास पढ़े हों, शास्त्र पढ़े हों, रामायण पढ़े हों, गीता पढ़े हों, भागवत पढ़े हों, कभी भी किसी के भी समान, किसी भी ग्रंथों में भी कोई समानता नहीं दिखी है कि यही सच है।
जी।
अगर वही सच है आगे दूसरा क्यों हो गया?
जी।
ना दुख है ना सुख है, समझ, हम क्या समझ रहे हैं। अच्छी चीज को पा गए तो हम उसको सुख समझ बैठे, और हमारी कोई चीज चाह रहे हैं वो ना प्राप्त हुई तो हम दुख समझ बैठे। बस ये दुख और सुख समझ का फर्क है। बाकी दुनिया में तो जब कुछ भी नहीं था तब भी लोग जी के मर गए, और आज बहुत कुछ है तो भी लोग जी के मर ही रहे हैं।
एक धर्म के बारे में बहुत चर्चा होती है, वास्तव में धर्म क्या है?
जी। देखिए, धर्म एक जैसे ध है ना, जैसे का धारण करना, ये एक जैसे वृक्ष, अब कोई कहा आम का वृक्ष, तो आम के वृक्ष के ऊपर क्या आएगा? आम का ही फल आएगा। वह जो धारण करेगा आम का ही धारण करेगा। तो जो धर्म होता है हर जीव का अपना अपना धर्म होता है। अब जैसे मनुष्य है, मनुष्य का धर्म उसको जो उसके अंदर है वही उसका धर्म है। जैसे करुणा, दया, परोपकार, सेवा भाव, प्रेम करना, ये उसके क्या है, स्वभाव में होने चाहिए। और जब वो स्वभाव में होंगे तो वह जो कुछ भी करेगा वही उसका धर्म होगा। लेकिन एक कु मतलब क्रोधी व्यक्ति, उसके अंदर क्या होगा? क्रोध होगा, ईर्ष्या होगी, जलन होगा, नफरत होगी, उद्दंडता करना ही होगा। जिनके अंदर यह सारे अभाव भरे रहेंगे, अब उनके लिए वो धर्म है। जैसे कहा जाता है अगर अपराधी ही हो, इतने बड़े अपराधी बनो कि तुम्हें दुनिया जाने। अफसर बन रहे हो, इतने बड़े अफसर बनो कि तुम्हें दुनिया जाने। नेता बन रहे हो, इतने बड़े बनो। इसका मतलब है कि जो भी बनना है वो बड़ा बनना है, तभी उसका धर्म स्वीकार होगा, और अन्यथा कोई धर्म नहीं है। तो इसलिए धर्म की कोई परिभाषा आज तक इस धरती पर कोई सच्ची परिभाषा निकाल कर बाहर ला ही ना सका है।
फिर जीवन का उद्देश्य क्या है?
देखिए, दरअसल जीवन का जो उद्देश्य है, इस पृथ्वी पर जन्मा हुआ कोई भी प्राणी आज तक समझ नहीं पाया, क्योंकि अंतिम लक्ष्य तो जीवन का मृत्यु ही है। जीवन प्रकट हुआ, उसके साथ साथ मृत्यु आ ही जाती है। जैसे बाल जन्म लेते ही उभर आते हैं, उसी प्रकार से जन्म लेते ही मृत्यु भी साथ उभर कर आती है और वो एक पड़ाव पर ले जाकर के हमें चली जाती है। तो देखिए क्या लक्ष्य है, क्यों पृथ्वी पर आया गया है। कुछ लोग ये मानते हैं कि हम भजन करने आए हैं, तो भजन करने वाले भी तो दुखी होकर मर रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं हम इस संसार में अच्छे कर्म करने आए हैं, तो अच्छे कर्म करने वालों को भी हमने देखा दुखी होकर मरते हुए। कुछ लोग कहते हैं हमें अकेला जीवन ही अच्छा है, तो हमने देखा है कि अकेले जीवन को जीने वाले लोग भी दुखों में दुखी होकर के अपने प्राण का त्याग किए हैं। तो ये संसार में पशु हैं, पशु भी हैं, उनको क्यों आया आए हैं वो? कोई कारण का पता चलता है क्या? बस जो हमारी जरूरत में है हम उसका उस तरह से उपयोग कर लिए, वही उसका धर्म बताया जाए। तो वही उसका लक्ष्य बताया जा रहा है कि अच्छा बैल है तो बैल की तरह बैल चले, वही उसका धर्म है और वही उसका लक्ष्य होना चाहिए।
तो ना तो लक्ष्य का इस धरती पर कुछ पता चला और ना तो अलक्ष्य का। बस जीवन जो हमें मिला है, इसी जीवन को हम सुचारू रूप से सुंदर तरीके से जीने, यही हमारा धर्म है, यही हमारा जो लक्ष्य समझिए, क्योंकि हमें ना तो भविष्य का पता है और जो हमारा गुजर गया उसका कोई हमें मतलब रह नहीं गया है। तो जो हमारा है वर्तमान, हमें इसी को अच्छे प्रकार से जीवन जी लेना ही हमारा धर्म उसी को समझिए, उसी को मोक्ष समझिए, उसी को स्वर्ग समझिए, इसके अलावा कुछ नहीं साहब। जी।
फिर एक इंसान को अपने जीवन को सुदृढ़ बनाने के लिए क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए?
हम्म। देखिए, दरअसल मनुष्य कभी सुदृढ़ हो ही नहीं पाता है। कारण यह है कि उसके पास ऐसी ऐसी परिस्थितियां आती रहती हैं कि वो उन परिस्थितियों के बीच में ऐसा उलझा रहता है, ऐसा उलझा रहता है कि वो कभी सुलझ ही नहीं पाता है। अगर वो अपने को सुदृढ़ ये बना ले कि <laughs> मैं यहाँ से चल रहा हूँ और चल करके अपने पास बड़े शांति से अपने परिवार में रहूंगा, परंतु इतने लोग इतने कलुषित हैं
<laughs>
कि उस व्यक्ति को चैन से बैठने नहीं देंगे। <laughs> अब सोचिए कि आप अपनी सुदृढ़ता कैसे लाएंगे। कोई भी व्यक्ति कहीं भी सुदृढ़ नहीं है। कोई कितना भी कह ले मैं बहुत सुखी हूँ, बहुत शांत हूँ, बहुत आनंदित हूँ, कभी नहीं हो सकता। कारण है, जिस धरती पर जन्मा है उसके पास दुख और सुख दो ही अनुभव होते हैं। बीमार हुआ दुख का अनुभव, स्वस्थ हुआ सुख का अनुभव, सिर्फ अनुभव कर रहा है। और दुख किसको आ रहा है? शरीर को आ रहा है। शरीर छोड़कर जाना है। पाया किस चीज को? शरीर को पाया, तभी वो अनुभव कर रहा है। इसलिए दुख और सुख दो ही हैं, वही दोनों इस दुनिया में चल रहे हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। न धर्म है और ना तो कोई बहुत बड़ा कोई इस धरती पर कोई बहुत बड़ा हुआ है। बस सब दुख और सुख के साथ उसी के साथ जी रहे हैं। बाकी संपदा होनी, वस्तु होना, ये तो बाहरी चीज़ें हैं, ये बाहर रखी रहती हैं, लेकिन जो व्यक्ति है, जीवन है, जीवन में सुख और दुख दो ही पहलुओं पर पूरा ये जो मानव प्रजाति है वो चल रही है।